हलो दोस्तों कैसे हो आप सब, hope you all will be fine, so आज मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ, वो है income tax related, so आप सब के mobile phone पे भी ये वाला जो tax message है, वो आ रहा होगा, कि dear customer, avoid last minute rush, file your ITR for annual 24-25 before 31st of July 24, and kindly verify data from AIS and 26AS before filing, so आपको जो ITR file करोगे आप, उससे पहले आपको अपना data जो है, इन दो form से verify करना होगा, तो ये form आपको कहां मिलेंगे, चलिए ये मैं आपको आज बताता हूँ, तो इसके लिए आपको simple income tax की website पर जाकर login कर लेना है, अगर आप रेजिस्टर नहीं किया, तो आपने पहले register कर लेना है, उसके बाद उसको जो है वो आपने login कर लेना है, login करने के बाद जो है, continue पर click करेंगे आप, इस तरह से login हो जाएगा, तो यहाँ पर जो है उपर जो option आ रही है, तो सबसे पहले हम देखेंगे form 26AS, तो इसके लिए आपने इस option पर click करना है, यहाँ पर आपके पास second option आ रही है, e-file आपको जाना है, इस option पर income tax returns, इस पर ज लिखाए देगी, view form 26AS, तो आप जो है, इस पर click कर दोगे, एक pop-up message आएगा, यहाँ पर आपने confirm पर click कर देना है, confirm पर click करते ही आप जो third party website पर transfer हो जाओगे, यहाँ पर आपको यह वाला pop-up आएगा, attention taxpayers, तो यहाँ पर आपको I agree कर देना है, tick करके यहाँ पर proceed पर click कर दे सामने open हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका जो आ रहा है, assessment air, यहाँ पर अभी 24-25 assessment air, और view as जो है option आपने select करनी है, html, और उसके बाद यह जो नीचे button दिया गया है, view download, इस पर click कर देना है, इस पर click करते ही, यह जो है आपकी, जो 26AS form है, इसकी information जो है नीचे open हो तो यहाँ पर यह देखिए, आपका जो भी कटा हुआ होगा, वो यहाँ पर show करेगा, इसमें यह जो है plus का sign जो है, आप इस पर click करके इसको detail में भी देख सकते हो, कि आपका जो transaction date क्या थी, और आपका total amount created जो था, वो कितना हुआ था, और कितना आपको total tax जो है, वो deduct तो यह पूरी information आप यहाँ से अपनी देख सकते हैं, इसमें एक चीज़, जो change है, वो यह है कि इसमें जो है, आपका self assessment tax या advanced tax payment जो है, वो नहीं दिखाई देती है, अब आपको अगर यह पूरा download करना है, तो आप simply यहाँ पर जाएंगे, यह जो view और download का जो option था, जो download हो जाएगी, अब आप इसको open करेंगे, तो इसमें आपको पूरी detail जो है, आपके TDS की वो पूरी show कर देगा, तो इसमें आपका जो total tax deducted है, total amount paid and total tax deducted वो आप जो है, PDF form में देख सकते हैं, और इसका print भी ले सकते हैं, तो यह है आपका 26AS, और इसके साथ match करके, आप जो ह information जो है, वो match करके ITR file कर सकते हैं, तो यहाँ से आप अपना 26AS जो है, वो download करके check कर सकते हैं, तो next है आपका AIS, तो AIS form हम कहां से download करेंगे, उसके लिए भी same यहीं पर आपने जाना है, तो यहाँ पर जो आपकी option आ रही है, यह देखिए, menu पर ही आजाएगी, जो आप इसक proceed पे click कर देना है, proceed पे click करते ही, जो आपका page open होगा, वो होगा यह, तो यहाँ पर आपको जो है option दिखा रहा है AIS, यहाँ पर आपने click करना है, और यह आपके पास taxpayer information summary TIS और annual information statement AIS दोनों ही दिखा देगा, यहाँ पर जब आप TIS पे click करेंगे, तो यह information आपको यहाँ पर TDS या TCS कटा है, वो दिखाई देगा, और यहाँ पर AIS में आपके pen card के against जो भी financial transactions हैं, जो government के पास recorded है, वो सारी की सारी entries आपको जो है यहाँ पर दिखाई देगी, वहाँ पर यह फरक नहीं पड़ता कि उसके against TDS या TCS कटा हुआ है या नहीं, अगर नहीं भी कटा हुआ तो still यह सारे transactions आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, जैसे कि आपने mutual fund sellout किया है, purchase किया है, आपकी annual salary, interest from saving bank, interest from deposits, जो भी होगा, वो सारी entries आपको जो है यहाँ पर दिखाई देंगे, यहाँ पर एक और option है, अगर आपको पूरा detail में देखना है, तो आप यहाँ पर annual information system, अ साइन बना है, इसपे click करके इसको detail में भी देख सकते हैं, जो भी sign बना है, उसके उपर click करके आप इसको detail में देख सकते हैं, कि कौन से bank से कब कितना interest कटा है, आपको कितना interest मिला है, तो यहाँ प sniff to customer payment, पर click करके भी यहाँ पूरी detail में यह वाली information देख सकते हो यहाँ पर आपका salary का जो है वो detail दिखाएगा और यहाँ पर जो अगर आपने detail में information देखनी है तो यहाँ पर second option है SFD information तो आप इस पर click करेंगे तो पूरी detail आपको यह दिखा देगा कि कौन से bank का interest जो है source क्या था means वो bank कौन सा था और उसका जो amount है वो कितना amount जो है आपका वो deduct हुआ as a tax कितना आपको मिला interest और कितना tax उस पर deduct हुआ यह पूरी information आप यहाँ से check कर सकते हैं और अगर आपने check करना है कि कौन से bank का है means account number भी check करना है और यहाँ पर demand and refund पर जो आप click करोगे तो यहाँ पर आपको बता देगा कि last year में आपको जो कोई भी refund मिला होगा तो उसका amount भी यहाँ पर show कर देगा with date of payment कि आपको कोई refund मिला है या नहीं मिला है so TIS में एक information और है जब आप इस पर जाओ गया तो यह information आपको दिखा रहा है यहाँ पर total दिखा रहा होगा total interest from saving bank और total interest from deposit उसका total दिखा रहा होगा आप इसको detail में देखना चाहते हैं वाइफर केट करके तो आप इस amount पर click करेंगे तो यह बता देगा bank wise की कौन से bank में क्यों से FD पर या कौन से saving account में आपको कितना कितना जो है जो interest मिला है उसको मिला के जो आपको ऊपर total show कर रहा है उसको मिला के इतना बन रहा है तो आप इसको अलग लग करके भी देख सकते है आपके लिए information जो है यह जो वीडियो है यह informative होगा अगर informative होगा तो प्लीज चैनल को like करें, share करें, subscribe करें, thank you very much, have a nice day